हलो फ्रेंज, सुरीन सॉलिड कंस्ट्रक्शन में आपका स्वागत है मेरा नाम है सुजे सुरीन और मैं आपके पास लेकर आती हूँ नए नए घर के डिजाइंग्स जो आपको हल्प करता है आपका नए घर बनवाने में और बना होता है बिल्कुल ही कम स्पेस पे तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगर आप मेरे चैनल पहले से देखते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को शेर कर दे स्क्रिन पे ये जो घर आप देख रहे हैं सिर्फ 32 बाई 38 फीट में बना हुआ है 4 कमरों का घर है और एक parking के साथ ये घर बना हुआ stairs बाहर की तरफ है, north facing ये घर है करके हम आपको बता दे कि east से west जो इसकी लंबाई है सिर्फ और 32 feet है और north से south जो इसकी लंबाई है वो आपको 40 feet देखने को मिलेगी तो north से south 40 feet और east to west इसकी जो लंबाई है वो 32 feet तो 38 और 40 38 by 40 feet में ये पूरा घर बना हुआ है जिसमें की 2 feet जो है आगे की तरफ से छोड़ा हुआ भी है तो जो stairs है 12 feet by 17 feet 5 inch का आपको देखने को मिलेगा stairs और यहीं पे आपका main gate है और यहीं पे आपकी parking भी दी हुई है उसके just bugle में आपको पहला कमरा देखने को मिलेगा जो की है 10 feet by 12 feet का उसके just bugle में आपको एक छोटा सा कमरा देखने को मिलेगा जिसको आप study room भी बना सकते हैं जो की है 7 feet 8 inch by 12 feet का इसको अब चाहें तो peuja room बनाए इसको आप चाहें तो study room भी बना सकते हैं उसके बाद hall है और ये hall जो है वो 22 feet by 11 feet का देखने को मिलेगा linear straight hall है जिसमें की dining और drawing एक साथ ही दिया गया है और उसके बाद आपको देखने को मिलेगा bathroom जो bathroom है वो just आपके hall से just sati हुई है और gate main gate जो है वो 3 feet 6 inch का है यह आप देख सकते हैं यहां से entrance है और यह 3 feet 6 inch का है यह आपको common bathroom दिखेगा यहाँ पर एक common bathroom और एक जो है वो attached bathroom जो कि south की तरफ बना हुआ 8 feet 1 inch by 4 feet का यह common bathroom है और यह attached bathroom जो है वो है 8 feet 1 inch by 4 feet 6 inch का उसके साथ यह जो बड़ा सा कमरा आपको देखने को मिल रहा है जिसको हम master bedroom कह सकते हैं वो आपको 12 feet 6 inch by 11 feet का देखने को मिलता है तो यह हो गया तीसरा कमरा जो की है 12 feet by 11 feet का और उसके साथ attached bathroom है और उसके बाद आपको देखने को मिलेगा 10 feet by 11 feet का एक और कमरा और उसके बाद आप देख सकते हैं यह kitchen यह 7 feet 8 inch by 11 feet का आपको kitchen देखने को मिलता है तो कैसा लगा आपको यह पूरा प्लान हमें comment करके जरूर बताएं सिर्फ और सिर्फ 1200 square feet में हमने 1200 square feet से भी कम जगह में चार कमरों के साथ एक parking का पूरा घर बनाया हुआ है जो की पूरा वास्तु के अनुसार बना हुआ है तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप मैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेर कीजिए